ओके, तो, uh, let's start with some problems. Okay, uh, थोड़ा सा प्रॉब्लम्स देखते हैं हम लोग कि कैसे, uh, सॉल्व करना चाहिए फोर्सेस इन स्पेस के ऊपर। Uh, पहला प्रॉब्लम जो है वो मैं पढ़ रहा हूँ। क्या बोला यहाँ पे कि a force of 140 kilo newton passes through a point A and goes to point B. ठीक है, तो यहाँ पे उसने क्या किया है, एक फोर्स दिया है, ठीक है, और क्या कह रहा है कि ये जो फोर्स है it passes through point A and goes, तो passes through point A and goes through point B. ठीक है, तो ये फोर्स जा कैसे रहा है, ए टू बी जा रहा है। ठीक है, ए टू बी जा रहा है। फोर्स का मैग्नीट्यूड दिया है, कितना दिया है, 140 किलो न्यूटन दिया है। ए का कोऑर्डिनेट दिया है, क्या कोऑर्डिनेट है, minus six comma two comma two, and B का भी कोऑर्डिनेट दिया है सिक्स कॉमा सिक्स कॉमा एट। याद रखो कि फोर्सेस इन स्पेस में ये जो पॉइंट्स है ना, पॉइंट्स ए पॉइंट्स बी, इनका कोऑर्डिनेट्स बहुत मेन है। क्या मेन है उनका, कोऑर्डिनेट्स मेन है। ठीक है, तो ये दिया है। उसके बाद अब क्वेश्चन में आगे क्या पूछ रहा है कि find the moment of the force. क्या पूछ रहा है, find the moment of the force about the origin. ठीक है, अच्छा यहाँ पे देखो ओरिजिन जो रहेगा ना, ओरिजिन, ओरिजिन ओ, तो ओरिजिन का जो कोऑर्डिनेट होगा ना वो बाय डिफॉल्ट 0 कॉमा 0 कॉमा 0। ठीक है, तो ओरिजिन जो होगा, ओरिजिन उसका कोऑर्डिनेट हमेशा बाय डिफॉल्ट 0 कॉमा 0 कॉमा 0। तो यहाँ पे ओ इज माई ओरिजिन, तो ये पॉइंट को नोट करना। ठीक है, राइट। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अ, यहाँ पे मुझे क्या नजर आ रहा है, यहाँ पे मुझे एक फोर्स नजर आ रहा है जो कहाँ से पास हो रहा है, ए से बी की तरफ जा रहा है। ठीक है, कहाँ जा रहा है, ए से बी की तरफ जा रहा है, और इसका मैग्नीट्यूड कितना है, 140 किलो न्यूटन। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कि भाई ये जो फोर्स है ना, फोर्स, इसको मैं क्या नाम दूंगा, force A B, A B मतलब ए टू बी जा रहा है, इसलिए ए बी नाम दूंगा मैं इसको। तो ये force A B is equal to, ये जो फोर्स ए बी है ना वो क्या है actually, this is the magnitude. ये जो 140 दिया है, मैं यहाँ पे मैं लिख रहा हूं this is 140 kilo newton. So force A B ये फोर्स ए बी, इसका मैग्नीट्यूड कितना है, so F A B is equal to 140 kilo newton. अब मेरा फर्स्ट स्टेप क्या है कि ये जो फोर्स है जो ये दो पॉइंट से पास हो रहा है और इसका मैग्नीट्यूड कितना है 140 किलो न्यूटन, इसको मुझे किसमें एक्सप्रेस करना है, इसको मुझे एक्सप्रेस करना है किसमें, वेक्टर फॉर्म में। मतलब क्या, F bar A B is equal to F bar vector form, ठीक है। और ये जो दिया है, ये, ये दिया, ये क्या चीज है, दिस इज दी मैग्नीट्यूड दिया है। सो वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखते हैं हम लोग उसको कि F A B bar is equal to उसका magnitude into unit vector of the force A B, ठीक है, unit vector of the force A B. ये देखा रहेगा हम लोगों ने ऑलरेडी, इसको किए थे हम लोगों ने, ये अगर याद हो रहा है तुमको देखो उसको एक बार रिवाइज कर लेना। तो कोई भी अगर एक फोर्स है उसको मुझे अगर वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करना तो उसका ये मेथड है, ठीक है, मैग्नीट्यूड इनटू यूनिट वेक्टर। तो यहाँ पे देखो ये यूनिट वेक्टर कैसे निकालते हैं हम लोग, यूनिट वेक्टर इसका ये फॉर्मूला था, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा उसको। सो नाउ लेट्स से ये मेरा इक्वेशन नंबर 1 है। Now let's, let us find unit vector, unit, let us find unit vector E A B, find unit vector E A B. तो ये सब लिखने की जरूरत नहीं है एग्जाम में, सिर्फ जस्ट मैं यहाँ पे फर्स्ट टाइम लिख रहा हूँ, ठीक है। So therefore the unit vector A B is equal to, ठीक है, ये फोर्स जा कैसे रहा है, ए से बी की तरफ, ए से बी की तरफ, ठीक है, ए से बी, तो बी का कोऑर्डिनेट माइनस ए करेंगे, ठीक है। वो जा कैसे रहा है, ए टू बी जा रहा है फोर्स, तो यहाँ पे जब मैं निकालूँगा ना यूनिट वेक्टर ए बी, तो बी का कोऑर्डिनेट माइनस ए करेंगे, बी माइनस ए। तो क्या है देखो, फर्स्ट बी का एक्स क्या कोऑर्डिनेट क्या है, six, six minus six minus A का एक्स कोऑर्डिनेट, बी का एक्स कोऑर्डिनेट, ये क्या है, बी का, दिस इज माई बी का एक्स कोऑर्डिनेट, बी का वाई कोऑर्डिनेट, बी का जेड कोऑर्डिनेट, ये क्या है, ए का एक्स कोऑर्डिनेट, ये ए का वाई कोऑर्डिनेट और ये जेड कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, अ, बी का एक्स कोऑर्डिनेट माइनस ए का एक्स कोऑर्डिनेट, तो ये माइनस माइनस सिक्स, ठीक है। तो दिस इज माई आई, आई, ठीक है, प्लस अब यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट, बी का वाई कोऑर्डिनेट क्या है, सिक्स माइनस ए का वाई कोऑर्डिनेट क्या है, टू, तो ये क्या हो जाएगा, आई जे जे प्लस बी का जेड कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स, ए का जेड कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस टू, क्या बन जाएगा ये, आई जे के डिवाइड बाय under root of, ठीक है, divide by under root of. ये जो सेम चीज है ना, ये सेम चीज यहाँ पे लिखना है हमको। तो अगर मैं ये सेम आई का जो कोएफिशिएंट है, सो इसको जो बोलते हैं ना हम लोग, आई का कोएफिशिएंट, जे का कोएफिशिएंट, के का कोएफिशिएंट, ठीक है। तो आई का जो कोएफिशिएंट होता है वो एक्चुअली होता क्या है, ये जो वैल्यू है ना आई का, ये वैल्यू आई का कोएफिशिएंट होता क्या है, वो होता है एक्स कंपोनेंट। क्या होता है वो? X component. जे का जो ये कोएफिशिएंट है ना सिक्स माइनस टू, ये होता क्या है, ये होता है y component of force A B, x component of force A B, y component of force A B, ठीक है। उसके बाद ये जो के का जो कोएफिशिएंट है ना, ये एट माइनस टू, ये, ये होता क्या है, ये होता है z component, z component of A B, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, एज पर जो हम लोगों ने यहाँ पे देखा था, देखो फिर से मैं इसको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे देखा था ना हम लोगों ने, A B minus A X, A Y B minus Y A, Z B minus Z A, under root of इसका स्क्वायर, ये जो कोएफिशिएंट है उसका स्क्वायर, जे का कोएफिशिएंट का स्क्वायर, के का कोएफिशिएंट का स्क्वायर, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ये जो कोएफिशिएंट है ना, आई का कोएफिशिएंट कितना है, six minus of minus six, तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस सिक्स माइनस टू कितना हो रहा है फोर, फोर का square plus eight minus two six का स्क्वायर, ठीक है, राइट। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा, अ, सिंप्लीफाई कर दूं तो ये कैसा रहेगा, मैं थोड़ा सा स्टेप्स बढ़ा देता हूं यहाँ पे। This will be your twelve I plus four J plus six K under root of, ये तो यही है क्या, देखो आई का, आई का कोएफिशिएंट क्या है ट्वेल्व स्क्वायर प्लस जे का कोएफिशिएंट क्या है फोर स्क्वायर प्लस के का कोएफिशिएंट क्या है सिक्स स्क्वायर, ठीक है। तो अगर हम उसको देखें, ये जो वैल्यू मुझे मिलेगा ये कितना मिलेगा, let's say twelve I plus four J plus six K divide by, ये जो वैल्यू मिलेगा वो कितना मिलेगा, let's say twelve square plus four square plus six square, so this is one ninety six, ठीक है। Twelve square plus four square plus six का स्क्वायर वन नाइनटी सिक्स, ठीक है। तो इसको क्या करो, यूनिट वेक्टर को हमेशा कैसा लिखना, यूनिट वेक्टर जो भी रहेगा उसको हमेशा क्या करोगे, एक सिंगल इक्वेशन के फॉर्म में लिखना, ठीक है। अगर मैं ये रूट 196 डिवाइड बाय 12 करूं तो मुझे कितना मिलेगा, मुझे मिलेगा 120 आई, ठीक है। कितना मिलेगा मुझे 120 आई, ठीक है, तो अभी क्या करेंगे यहाँ पे, अ, अ, अगर मैं 12 डिवाइड बाय ये 1 रूट ऑफ 120, 196, सॉरी कितना है, root of 196, that is 14। ये जो वैल्यू आता है अगर मैं इसको आगे लिख दूं तो this is 12 I plus four J plus six K, ये जो वैल्यू आएगा कितना आएगा ये 14। ठीक है, तो जब भी हम लोग फाइनली जब लिखेंगे ना, ये जो यूनिट वेक्टर जब लिखेंगे हम लोग फाइनली, वो एक इक्वेशन होना चाहिए। दोस्तों क्या करना हमेशा कि यहाँ पे जो 12 डिवाइड बाय 14, 12 डिवाइड बाय 14 कितना होगा, दैट इज 0.857 आई। ठीक है, फिर 4 डिवाइड बाय 14, 4 डिवाइड बाय 14 कितना होगा, प्लस 0.285 जे, उसके बाद प्लस 6 डिवाइड बाई 14, 6 डिवाइड बाई 14 कितना हो जाएगा ये 0.428। डेसिमल के बाद इस चैप्टर में डेसिमल के बाद हमेशा 3 डिजिट लेना, क्या हो जाएगा ये के आई जे के। तो ये मुझे क्या मिल गया, ये मुझे क्या मिला, यूनिट वेक्टर मिला है, ये वैल्यू मिला अभी। ठीक है, क्या मिला मुझे, ये वैल्यू मिला है, सॉरी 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 ये वैल्यू है ना, unit vector E A B unit vector मिला मुझे यहाँ पे, राइट। अब आगे क्या करना है मुझे इसका, इस इक्वेशन में क्या लिखा है कि therefore F bar A B is equal to, क्या फॉर्मूला है हमारा, magnitude of force A B into unit vector along A B. ठीक है, so what is the magnitude of force A B, कितना है मैग्नीट्यूड 140 इंटू ई कितना है वेक्टर, हमको कितना है यूनिट वेक्टर कितना है ये आया ना, तो इससे उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा ये 0.857 I plus 0285 J plus 0.428 K, कर लो उसको मल्टीप्लाई। ठीक है, इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे कितना है 140 इंटू 0.857, तो हमें आंसर मिलेगा 120 आई प्लस 140 इंटू ये वाला पार्ट करेंगे तो कितना मिलेगा मुझे 40 जे प्लस 140 इंटू 0.4 से करो मल्टीप्लाई तो मुझे मिलेगा सिक्सटी के। तो ये है मेरा फर्स्ट स्टेप। क्या है मेरा first step? This is my first step. क्या किया हम लोगों ने? We have expressed given force in vector form, in vector, ये हमारा फर्स्ट स्टेप है, ठीक है। तो ये जो, ये जो सम है ना, इसमें मैं थोड़ा स्टेप बाय स्टेप जा रहा हूं, इसी मतलब इसी में मैं ये करूंगा स्टेप बाय स्टेप, ठीक है, क्योंकि ये हर इसमें कॉमन रहेगा। उसके बाद क्या होगा, मैं फिर, अ, ये सब करते नहीं बैठूंगा, सीधा मैं आंसर लेके आ जाऊंगा, फाइनल आंसर लेके आ जाऊंगा, ठीक है। तो ये हो गया मेरा, क्या हो गया, first step. First step is, is always, first step is always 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 क्या है वो कि फोर्स जो दिया है मुझे, यहाँ पे देखो इसमें जो मुझे फोर्स दिया है इसका क्या दिया है, मैग्नीट्यूड दिया है, and they have said that this force is passing through point A to B, A to B. तो ये जो फोर्स है इसका नाम क्या पड़ गया, फोर्स ए बी पड़ गया। तो मुझे क्या करना है, इस फोर्स को वेक्टर फॉर्म में पहले एक्सप्रेस करना है, वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करना है, और हमने इसको एक्सप्रेस कर दिया वेक्टर फॉर्म में, right. F, F A B bar, F A B bar हमने उसको एक्सप्रेस कर दिया, ठीक है। Now question क्या पूछ रहा है वो कि find the moment, find the moment of this force, this force about origin, about origin, ठीक है। तो ओरिजिन हम लोगों ने क्या, ओरिजिन देखो यहाँ पे मेन चीज क्या है कि मुझे ये पॉइंट मालूम होना चाहिए और उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट मालूम होना चाहिए, बस वो इंपॉर्टेंट है। ये मैटर नहीं करता कि ये ओ मैंने यहाँ पे क्यों लिया, ये ओ यहाँ पे भी ले, ले सकते थे, कोई यहाँ पे ले लेगा, कोई यहाँ पे ले लेगा, वो मैटर नहीं करता। मुझे क्या चाहिए, ओ तुम किधर भी दिखाओ, लेकिन इसका कोऑर्डिनेट मालूम होना चाहिए। और ओरिजिन जो है उसका बाय डिफॉल्ट क्या होता है कोऑर्डिनेट, zero comma zero comma zero, ठीक है। अच्छा, अभी मोमेंट निकालने बोला है तो हमें वो ये थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, मोमेंट निकालने का प्रोसेस क्या है हमारा, याद होगा ये प्रोसेस, याद है कि जब भी कोई भी पॉइंट से तो मोमेंट निकालने बोले किसी फोर्स का, ये वाला जो हमारा क्वेश्चन है उसमें क्या बोला कि अबाउट ओरिजिन निकालने बोला, मोमेंट अबाउट ओरिजिन, तो हम लोगों ने यहाँ पे सी लिया। तो फर्स्ट स्टेप हमारा क्या है कि always express the given force in vector form, वो हमने कर दिया। सेकंड स्टेप क्या है, define position vector R, define position vector R. इसको डिफाइन करने के बाद फिर सीधा ये मोमेंट का फॉर्मूला लगा दो, काम खत्म हो जाएगा, ठीक है, राइट। तो आते हैं हमारे यहाँ पे। अच्छा, मुझे अभी क्या डिफाइन करना है, मुझे पोजीशन डिफाइन करना है। क्या डिफाइन करना है मुझे, मुझे पोजीशन डिफाइन करना है।
ठीक है, पोजीशन डिफाइन करने के लिए मुझे लगेगा किसकी जरूरत, मुझे चाहिए पोजीशन वेक्टर चाहिए मुझे, दैट इज आर बार। ठीक है, क्या चाहिए मुझे? आर बार। अच्छा, अब यहाँ पे ध्यान दो, मुझे किसका पोजीशन डिफाइन करना है, पहला चीज किसका, किस पॉइंट का मुझे पोजीशन डिफाइन करना है। तो आइदर मतलब इन जनरल रूल क्या है कि ये फोर्स के ऊपर कहीं पर भी एक कोई भी पॉइंट का तुम पोजीशन डिफाइन कर लो। ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि मुझे किसका, कौन सा पॉइंट का पोजीशन डिफाइन करना है। तो ये फोर्स के ऊपर कोई भी एक पॉइंट ए हो, बी हो, या फिर बीच में सी डी ई एफ अगर होता तो मैं कोई भी एक पॉइंट का पोजीशन डिफाइन करता। ठीक है, तो किसका पोजीशन डिफाइन करना है? Any one of the point lying on the force, पहली बात। दूसरी बात, मुझे इस पॉइंट का पोजीशन डिफाइन कहाँ से करना है? ओ से करना है। ठीक है, कहाँ से करना है? ओ से करना है। तो मैं ये पोजीशन वेक्टर को डिफाइन कैसे करूँगा कि पोजीशन वेक्टर आर बार कहाँ से डिफाइन कर रहा हूँ? ओ से। कौन सा पॉइंट का डिफाइन कर रहा हूँ? लेट से ए का कर रहा हूँ। समझ में आ रही है ये बात? अच्छा, अगर मैंने बी का किया होता पोजीशन डिफाइन ओ से बी का, तो मुझे क्या करना पड़ता? आर बार ओ कहाँ से कर रहा हूँ? ओ से। किसका कर रहा हूँ? बी का, तो ओ बी। ठीक है, राइट। तो अभी हम लोग यहाँ पे क्या, हमारे इस समय हम लोग क्या डिफाइन करने जाएँगे? हम लोग पोजीशन वेक्टर डिफाइन करने जा रहे हैं। क्या डिफाइन करने जा रहे हैं हम लोग? पोजीशन वेक्टर डिफाइन करने जा रहे हैं। पोजीशन वेक्टर डिफाइन कर रहे हैं, vector that is R bar. और ओ ए मतलब हम लोग किसका पोजीशन डिफाइन कर रहे हैं? पॉइंट ए का। किस पॉइंट से? ओ से। ठीक है, सो देयरफॉर मेरा जो पोजीशन वेक्टर होगा O A is equal to A का कोऑर्डिनेट माइनस ओ का कोऑर्डिनेट। ठीक है, ए का कोऑर्डिनेट माइनस ओ का कोऑर्डिनेट। तो जस्ट देख लो यहाँ पे, ये ए का coordinate, x coordinate, y coordinate, z coordinate है, ओ का ये एक्स, ये वाई, ये जेड। ठीक है, प्लीज ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे। ठीक है, मैं इसको दिखा पा रहा हूँ, आई होप कि ये दिख रहा है। तो यहाँ पे क्या करना है, क्या लिखा है यहाँ पे? पोजीशन वेक्टर ओ ए, तो मतलब ए का कोऑर्डिनेट, ए का कोऑर्डिनेट माइनस ओ का कोऑर्डिनेट। ठीक है, ए का कोऑर्डिनेट माइनस ओ का कोऑर्डिनेट। चेक करो, ए का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है? माइनस सिक्स, माइनस ओ का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है? जीरो। तो मैं यहां पे लिखता हूं that is minus six minus zero, तो ये क्या दे रहा है मुझे? आई, ठीक है, प्लस ए का वाई कोऑर्डिनेट कितना है? टू, ओ का वाई कोऑर्डिनेट कितना है? जीरो, तो ए माइनस ओ मतलब two minus zero, two minus zero, तो ये क्या हो गया मेरा? जे प्लस ए का z कोऑर्डिनेट टू, ओ का z कोऑर्डिनेट जीरो, तो two minus zero, two minus zero, तो ये क्या बन गया मेरा? के। याद रखना ये है ना वेक्टर है ना वेक्टर, तो हमेशा तुमको क्या मिलेगा? आई जे के में मिलेगा, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। O A B is equal to ये कितना हो जाएगा? Minus six I plus two J plus two K. तो ये हमने क्या डिफाइन कर दिया? पोजीशन वेक्टर। किसका पोजीशन वेक्टर? ए का, फ्रॉम ओ। ये सब लिखने की जरूरत नहीं है एग्जाम में, मैं सिर्फ फर्स्ट सम है इसलिए मैं इतना डिटेल में लिख रहा हूं, ठीक है। तो मुझे क्या मिल गया? फोर्स ए बी बार, इसके बाद यहाँ पे पोजीशन वेक्टर ओ ए मिल गया। अब हम सीधा क्या करेंगे, जाएंगे मोमेंट निकालने के लिए, ठीक है। किस पे जाएंगे अभी? मोमेंट निकालेंगे। So moment of force A B about origin O, क्या है formula? Moment vector, moment vector या बार है, बार याद रखना, ये बार बार सब याद रखना ठीक से। So moment of this force about origin is equal to, क्या है इसका फॉर्मूला? इसका फॉर्मूला क्या है? Position vector O A into cross product, dot नहीं है, डॉट यहां पे तुम देख पा रहे हो, यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे क्या है, जब तुम लोग उसको एक्सप्रेस करते हैं तो ये मैग्नीट्यूड ऑफ ए बी, जब हम लोग ये, अ, ए बी को वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं तब ये क्या होता है, magnitude of A B dot product होता है। ये क्या होता है? डॉट प्रोडक्ट, यहाँ पे क्रॉस नहीं है। मोमेंट निकालते वक्त ध्यान रखना कि ये क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट है, into force A B bar, this is called cross product, ये ध्यान रखना, क्रॉस प्रोडक्ट है ये। क्रॉस प्रोडक्ट में क्या ध्यान रखना है हमको, ये सीक्वेंस चेंज नहीं कर सकते हम लोग। हमेशा यहाँ पे फर्स्ट में पोजीशन वेक्टर ही आएगा और सेकंड में फोर्स वेक्टर ही आएगा हमेशा, क्योंकि ये क्रॉस प्रोडक्ट है। उल्टा कर दिया तुमने तो तुम्हारा साइन चेंज हो जाएगा और आंसर गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ध्यान रखना उसको। ठीक है, तो मैं यहाँ पे अब इसको सॉल्व करता हूँ। ओके, तो लेट्स से कि, अ, हमें क्या फाइंड करना है, हमें ये, अ, फोर्स का मोमेंट अबाउट पॉइंट ओ क्या है, ये position vector O A cross product into force vector A B. Solve कैसे करते हैं उसको, कैसे सॉल्व करते हैं इसको, ऐसा दो डिटर्मिनेंट डाल दो, आई जे के, पहला कौन है पोजीशन, पहला कौन है पोजीशन वेक्टर, पोजीशन वेक्टर का ये कोएफिशिएंट कितना है, आई का कोएफिशिएंट माइनस सिक्स, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग माइनस सिक्स। पहला पोजीशन का कोएफिशिएंट लिखो, उसके बाद जे का क्या कोएफिशिएंट है यहाँ पे टू, क्या कोएफिशिएंट है जे का टू, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा जे के नीचे टू। के के यहाँ पे क्या कोएफिशिएंट है इसका, के का कोएफिशिएंट क्या है टू, तो के के नीचे मैं क्या लिखूंगा टू। उसके बाद मेरा कौन सा फोर्स ए बी का कोएफिशिएंट, ठीक है, ये मेरा फोर्स ए बी है, आई का कोएफिशिएंट कितना है ये वन ट्वेंटी, तो यहाँ पे क्या लिखूंगा वन ट्वेंटी। जे का कोएफिशिएंट क्या है फोर्टी, तो मैं क्या लिखूंगा फोर्टी। के का कोएफिशिएंट क्या है सिक्सटी, तो मैं क्या लिखूंगा sixty. Is equal to, solve कैसे करेंगे उसको, इज इक्वल टू सॉल्व कैसे करेंगे उसको, ठीक है, सॉल्व करते हैं उसको। ये तो आना चाहिए एटलीस्ट मैथ्स है ये, ठीक है। ये कॉलम और ये रो को स्ट्राइक करो, ये कॉलम और ये रो को स्ट्राइक करो, बचा क्या, ये वाला पार्ट बचा, तो ब्रैकेट ठीक से यूज करो। Two into sixty, two into sixty कितना होगा, ठीक है, कैल्सी हाथ में रखो, टू, देखो आई का जो, आई जो है ना, आई, आई का कॉलम और ये रो को स्ट्राइक करो तो बचेगा क्या, इतना बचेगा two two forty sixty. So two into sixty कितना, one twenty minus, minus two into two into forty कितना हो जाएगा एटी, ठीक है। ये जो है ये किसका कोएफिशिएंट बनने जा रहा है, आई का, ठीक है। तो ये तो बाय डिफॉल्ट पॉजिटिव रहता है, उसके बाद नेक्स्ट जे का जो रहेगा वो नेगेटिव होता है, तो यहाँ पे ब्रैकेट डालो, माइनस डालना, तो पहला पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव ऐसा बढ़ते जाएगा, तो पॉजिटिव नेगेटिव। तो अभी जे चाहिए राइट, तो जे किस रो में है, ये रो को स्ट्राइक करो, जे किस कॉलम में, इसको स्ट्राइक करो, तो बचा क्या, minus six two one twenty sixty, तो माइनस सिक्स इंटू सिक्सटी कितना होगा, minus six into, sorry minus six into sixty कितना हो जाएगा, माइनस थ्री सिक्सटी माइनस, देखो ये बीच वाला टर्म हमेशा माइनस होगा, minus two into one twenty कितना होगा, two into one twenty that is two forty. ये किसका कोएफिशिएंट बनने जा रहा है, जे का, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस माइनस फिर प्लस ब्रैकेट ओपन। अब के का बारी, ठीक है, तो के कहां पर है, ये रो में और ये कॉलम में, तो बचा क्या, minus six two one twenty forty, so minus six into forty कितना होगा, माइनस टू फोर्टी माइनस, ठीक है, two into one twenty, two into one twenty that is two forty. ये क्या बनने जा रहा है, ये के बनने जा रहा है, आई जे के बनने जा रहा है, ठीक है। समझ में आ रहा है बात को, राइट। अब इसको जरा सा सॉल्व करो, ये कितना आएगा, 120 माइनस 80 इज 40 आई, ठीक है। ये, ये कितना है, minus three sixty minus, minus three sixty minus two forty कितना आएगा, माइनस सिक्स हंड्रेड। ये अंदर का वैल्यू कितना आएगा, माइनस सिक्स हंड्रेड, और ये बाहर कितना है, माइनस, तो माइनस इंटू माइनस प्लस, तो ये प्लस सिक्स हंड्रेड जे, यहाँ पे कितना आएगा, ये minus two forty minus two forty minus four eighty, तो ये माइनस फोर एटी क्या आएगा, के आई जे के, इसको ब्रैकेट डाल दो और इसका यूनिट क्या आएगा, unit kilo newton metre. So this is your final value, ठीक है। क्या ये final value force A B का मोमेंट अबाउट ओरिजिन, इसको ऐसे निकालेंगे, समझ में आ रहा है, उसको ऐसे निकालेंगे। ये वेक्टर याद रखना, ये वेक्टर याद रखना, ठीक है। तो मैं ये फर्स्ट सम है इसलिए थोड़ा सा उसको मैंने, अ, लंबा खींच दिया क्योंकि इतना ये नहीं है, अ, नेक्स्ट टाइम से मैं इतना लंबा नहीं करूंगा उसको। ये याद रखना मोमेंट अबाउट ए पॉइंट। तो ये जो मेरा फर्स्ट, अ, हमने जो सम सॉल्व किया अभी, राइट, वो किसको एक्सप्लेन कर रहा है, क्या चीज को एक्सप्लेन कर रहा है, how to take, how to take moment about a, how to take moment about a point, इसे एक्सप्लेन कर रहा है, ठीक है।